Assalamualaikum friends, welcome to my cooking with APS. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कच्चे केले की ऐसी ज़बरदस्त सब्ज़ी जिन्हें केले खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, यानी Kacche Kele Ki Sabzi पसंद नहीं आती है, वो भी इस सब्ज़ी को खाना शुरू कर देंगे। इसका बिल्कुल अलग टेस्ट होता है, ये बहुत ज़्यादा मज़े का लगता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर कच्चे केले को काट लिया है। तो चार हमने केले लिए थे जिसे धुलने के बाद काट लिया और काटने के बाद पानी में डिप कर देना यानी डाल देना है, नहीं तो काला पड़ जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दो इंच के टुकड़े में हमने कट कर लिया है। इस सब्जी को बनाने के लिए इसी शेप में आपको कट करना है। तो चलिए अब आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक पैन ले लिया है, इसमें तेल ऐड करेंगे चार बड़ा चम्मच, क्योंकि केले हैं तो केले में तेल थोड़ा ज़्यादा एब्जॉर्ब होता है। तो चार बड़ा चम्मच तेल हमने ऐड कर दिया है। ये गर्म हो चुका है। तो हमने केले जो काट के रखा था उसे छान लिया है, उसका सारा पानी निकाल लेना है। उसके बाद इस तेल में डाल देना है, क्योंकि यहाँ पर हम केले को फ्राई करेंगे। एक बात का ज़रूर ख्याल रखें कि kele ki sabzi जब भी आप बनाएं तो उसके लिए आप जो kela ख़रीदें वो छोटे साइज़ का हो या मीडियम साइज़ का, बहुत बड़ा नहीं होनी चाहिए, नहीं तो टेस्ट अलग हो जाता है। तो यहाँ पर हमने केले को कुछ देर के लिए फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पर पसंद के मुताबिक नमक ऐड कर दिया है और इस पॉइंट पर आपको बहुत हल्के हाथों से फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं इसमें कलर बिल्कुल भी नहीं आया है, इसे गोल्डन नहीं करना है। इसका आप कलर देख सकते हैं, बस इतना ही फ्राई करना है, कलर गोल्डन बिल्कुल नहीं करना है। तो सभी जितने भी केले हैं सभी को हमने यहाँ पर निकाल लिया है और इसी पैन में और हम तेल ऐड करेंगे। तो यहाँ पर तीन बड़ा चम्मच हमने तेल ऐड कर दिया है। ये गर्म हो चुका है तो इसमें कुछ खड़े गरम मसाले हम ऐड करेंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पर लिया है एक छोटी चम्मच ज़ीरा, एक दालचीनी, दो हरी इलायची, दो लौंग और चार से पाँच काली मिर्चें। इन सभी मसाले को इस तेल में डाल देना है। कुछ सेकंड के लिए हम इसे चला लेते हैं। जब इससे अच्छी सी खुशबू आने लगे और कलर चेंज हो जाए तो हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और चार हरी मिर्चें, दोनों का हमने फाइन पेस्ट बना लिया है। तीखा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मिर्च का इस्तेमाल बस इसी पॉइंट पर करना है, अलग से हमने मिर्च का इस्तेमाल नहीं करना है। अब इस पेस्ट को हमने इस तेल में डाल दिया है। डालने के बाद इसे फ्राई कर लेना है। इसे इतना फ्राई करना है कि इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाए, यानी लाइट गोल्डन तक हमें इसे फ्राई करना है। आप देख सकते हैं कि इस पॉइंट पर प्याज का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। इसे हमने बहुत अच्छे तरीके से भून लिया है, मगर हाँ पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, बगैर पानी का प्याज को फ्राई करना है। अब हमने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। जब तक इसका कच्चापन ख़त्म ना हो तब तक हम इसे भून लेंगे। हमने इसे भून लिया है, अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। अब इसमें कुछ सूखे मसाले जाएंगे। तो यहाँ पर हमने ले लिया है आधी छोटी चम्मच काली मिर्च, आधी छोटी चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच कश्मीरी मिर्च, लाल मिर्च यानी रेगुलर मिर्च का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और नमक पसंद के मुताबिक। इन सभी मसाले को इसमें डाल देना है। इस पॉइंट पर फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है। लो करने के बाद इस मसाले को हम फ्राई कर लेंगे।
अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हमने इसे तकरीबन एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर भून लिया है। अब इसमें हम दही ऐड करेंगे। तो यहाँ पर चार बड़ा चम्मच हमने दही ऐड किया है, बिल्कुल फ्रेश है। दही ऐड करने के वक्त भी फ्लेम को लो रखना है, उसके बाद इसे कंटिन्यू चलाते हुए रहना है। जब ये अच्छे तरीके से पक जाए, यानी अच्छे तरीके से दही पूरा गर्म हो जाए पूरे तरीके से, तब आप फ्लेम को मीडियम कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया। इसे हमने भून लिया है तीन से चार मिनट के लिए। इस पॉइंट पर एक बड़ा चम्मच हमने क्रीम ऐड किया है। इस पॉइंट पर भी फ्लेम को लो रखना है। हाँ, जो आपको क्रीम ऐड करना है वो क्रीम भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो दूध की नॉर्मल जो मलाई निकलती है घर में वो एक बड़ा चम्मच ले लें। उसे डालने के बाद इसे भून लेना है। तो लो फ्लेम पर इसे चलाते हुए हमने एक मिनट के लिए भून लिया है। क्रीम डालने के बाद एक मिनट से ज़्यादा नहीं पकाना है। अब हम इसमें फ्राई किए हुए केले ऐड कर देंगे। इसे हल्के हाथों से चलाना है। हमने यहाँ पर फ्लेम को मीडियम कर दिया है। केले डालने के बाद इसे मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि जितने भी मसाले हैं सारे केले के ऊपर आ जाएं। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो केले में पानी बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब होता है। हमने डेढ़ कटोरी पानी ऐड किया है। पानी ऐड करने के बाद सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें कुछ चीज़ें और ऐड करना है। तो यहाँ पर हमने आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड कर दिया है और एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी क्रश करके डालना है। इसे हमने रोस्ट कर लिया है और ढककर तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेना है। तो हमारा यहाँ पर तीन मिनट हो चुका है। हमने लीड को हटा दिया है, आप देख सकते हैं। ये देखिए इसकी ग्रेवी काफ़ी सूख चुका है। तो आपको जितना ग्रेवी चाहिए कम ज़्यादा आप पानी ऐड कर सकते हैं, मगर मुझे यहाँ पर थोड़ा सूखा बनाना था इसलिए हमने डेढ़ कटोरी पानी ऐड किया। उसके बावजूद भी ये कितना सूख गया है। अब हम इसमें हरी धनिया ऐड कर लेते हैं। ये सब्ज़ी इतना ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है कि हमें खुद यकीन नहीं हुआ कि हमने ये सब्ज़ी बनाई है। आप लोग इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए और यकीन जाने घर में सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। केले की ज़बरदस्त सब्ज़ी बनकर रेडी हो चुकी है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।